गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका आईडू एकेडमी में स्वागत है। दोस्तों आज हम अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस के बारे में पढ़ेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस क्या होता है। दोस्तों उसको पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों को भी ये शेयर करिए। अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस, प्रलय का मतलब आप लोग जानते हैं। प्रलय का मतलब है कि कोई ऐसी घटना जो कभी प्राकृतिक रूप से घट जाती है और जिसमें बहुत ज़्यादा धन जन की हानि होती है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि सुनामी, सुनामी जो है वो एक तरीके से जो है भूकंप जो समुद्र में आता है उसकी वजह से जो लहरें हैं वो काफ़ी उठती हैं और उन लहरों की वजह से ही जो है जब वो लहरें किसी तट रेखा पर टकराती हैं तो वहाँ पर सुनामी लाती हैं। तो इस कारण से जो है वो सुनामी की वजह से बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो जाती है। इसी तरह से प्रलय जैसे भूकंप हो जाता है, ज्वालामुखी का फटना हो जाता है, तो इसमें क्या होता है कि कई बार बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु होती है। मान लीजिए कि सुनामी है तो सुनामी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु होती है। जब सुनामी चली जाती है तो उनकी लाशें जो हैं वो सड़ने लगती है, जिसके कारण महामारी कोई बड़ी बीमारी पैदा हो जाती है, फिर लोगों की मृत्यु होती है। तो इस वजह से जो है ये प्रलय का रूप दिया गया है। तो क्या होता है कि इन प्रलय की वजह से बहुत लोग मरते हैं, तो उनकी याद में जो है अंतर्राष्ट्रीय प्रलय दिवस जो है वो मनाया जाता है। अब अंतर्राष्ट्रीय प्रलय दिवस किस दिन मनाया जाता है ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रलय दिवस जो है वो 27 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। अब अंतर्राष्ट्रीय प्रलय दिवस, अंतर्राष्ट्रीय इसका मतलब है कि ये कोई एक ऐसा संगठन होगा जो कि सारे देशों का मिला-जुला संगठन होगा जिसने कि इस दिवस को मनाने की घोषणा की होगी। तो अंतर्राष्ट्रीय से समझ में आ रहा है कि इसको जो है संयुक्त राष्ट्र ने ही मान्यता दी होगी। तो संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस मनाने के लिए इसको आगे चलाया। और कब मनाने को कहा गया कि 27 जनवरी को जो है हर साल अंतर्राष्ट्रीय प्रलय दिवस, प्रलय स्मरण दिवस के रूप में इसको मनाया जाएगा। अब इसकी एक वजह है। हम जानते हैं यूरोप कहाँ पर है। यूरोप जो है भारत के पश्चिमोत्तर में है या उत्तरों पश्चिम में है। तो आप जब भारत का मैप देखेंगे, पूरे विश्व का मैप देखिएगा, उसमें देखिएगा भारत के उत्तर पश्चिम में देखिएगा तो आपको यूरोप मिलेगा। और यूरोप में जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो सारी डेवलप कंट्रीज़ हैं।
तो इस वजह से वहाँ पर क्या हुआ था कि 1933 और 1945 के बीच में बहुत ज़्यादा यहूदी जो जनसंख्या है वो ख़त्म हो गई थी, बहुत लोग, बहुत यहूदी मारे गए थे। तो ये एक युद्ध का भी परिणाम होता है। भाई आप प्रलय कैसे मान सकते हैं कि बहुत ज़्यादा किसी एक पर्टिकुलर धर्म के लोग मार दिए गए हों? तो जब जनसंख्या बहुत ज़्यादा किसी धर्म पर्टिकुलर या मानवता के ऊपर भी खतरा आता है तो उसको हम लोग प्रलय का नाम दे देते हैं। तो 1933 से 1945 में उनके बीच में क्या हुआ था कि लगभग टू थर्ड, दो तिहाई यहूदी जो हैं उनकी मृत्यु हो गई थी। इतनी आबादी कम हो गई थी, समझ लो कि या केवल वन थर्ड जो है आबादी यहूदियों की बची थी। तो इसको एक प्रलय का नाम दे दिया गया कि 1933 से 1945 के बीच में लगभग दो तिहाई यहूदी जाति जो है, यहूदी जो धर्म है, इसके जो लोग हैं उनकी मृत्यु हुई थी। तो इसी वजह से जो है 27 जनवरी को संयुक्त राष्ट्र ने जो है प्रलय स्मरण दिवस मनाने की घोषणा की थी। अब संयुक्त राष्ट्र क्या है? संयुक्त राष्ट्र में बहुत सारे कंट्रीज आते हैं, विश्व के लगभग सारे कंट्रीज जो हैं उनके हेड जो हैं वहाँ पर जाते हैं। आपने देखा होगा हर साल भाषण दिया जाता है संयुक्त राष्ट्र में। संयुक्त राष्ट्र में क्या है कि पाँच जो है परमानेंट मेंबर हैं, याद रखिएगा पाँच मेंबर जो हैं, पाँच ऐसी कंट्रीज हैं जो परमानेंट मेंबर के रूप में है, जैसे हो गया अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, रूस हो गया, ठीक है। तो ये जो कंट्रीज़ हैं इस तरीके से पाँच कंट्रीज़ जो हैं वो परमानेंट मेंबर होती हैं और लगभग पंद्रह कंट्रीज़ जो हैं उनको नॉन परमानेंट और उनको रखा जाता है। और भी जो कंट्रीज़ हैं उन, उन मतलब कि जो पंद्रह कंट्रीज़ हैं वो परमानेंट नहीं होती हैं, वो हमेशा चेंज होती रहती हैं, ठीक है। एक कंट्री आएगी फिर दूसरी कंट्री आएगी, इस तरीके से, मगर पाँच कंट्रीज़ जो हैं वो परमानेंट कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो इसी में ही ये डिसीज़न लिया जा लिया गया था कि 27 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ठीक है। 2022 की जो थीम थी वो याद रखिएगा, 2022 की थीम थी मेमोरी डिग्निटी एंड जस्टिस। याद रखिएगा जो 2022 की विषय वस्तु थी, जो उसकी एक थीम रखी जाती है, आप याद रखिए जब भी संयुक्त राष्ट्र हो या आप भारत के भी आप देखेंगे जितने भी दिवस मनाए जाते हैं तो उसकी हर साल कोई ना कोई थीम रखी जाती है प्रोत्साहित करने के लिए लोगों को। तो 2022 की जो थीम थी, जो विषय वस्तु थी, वो थी मेमोरी डिग्निटी एंड जस्टिस। क्या थी? मेमोरी डिग्निटी एंड जस्टिस, ठीक है।
याद रहेगा। तो यही अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस था। दोस्तों ये कैसा लग रहा है वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, अपनी फैमिली अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, क्योंकि ये सब एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बात करें कि जनवरी के जो महत्वपूर्ण दिन हैं, तो 21 जनवरी को याद रखिए, 21 जनवरी को विश्व शांति दिवस मनाया जाता है। आप जानते हैं कि आज 27 जनवरी हो रही है, तो 21 जनवरी की अगर हम बात करें तो 21 जनवरी को विश्व शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है, जबकि 4 जनवरी को जो है विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। 21 जनवरी को जो है विश्व शांति दिवस मनाया जाता है। 6 जनवरी की बात करें तो 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस, मतलब कि युद्ध में जिसके माता-पिता मर जाते हैं बच्चों के और वो अनाथ हो जाते हैं, तो उसके लिए जो है 6 जनवरी का दिन रखा गया है। 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। इसी तरीके से 8 जनवरी को अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना दिवस, क्या? अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना दिवस मनाया जाता है। याद रखिए भैया, अगर आप ये सब याद नहीं रखेंगे ना, आपकी नैया डूब जाएगी एग्जाम में, लिख के ले लीजिए। तो आप इन सबको याद कर लीजिए। अभी आने वाला है पीसीएस का एग्जाम मई में, अगर अभी नहीं पढ़ेंगे तो फिर कभी नहीं पढ़ेंगे। याद रखिएगा, सिलेक्शन होना इतना आसान नहीं होता है आपका, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िए, समझिए बातों को। और 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसको एनआरआई दिवस भी कहते हैं। तो कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है एनआरआई दिवस कब मनाया जाता है, तो आपका आंसर होगा 9 जनवरी को। ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? 4 जनवरी को। अगर 10 जनवरी की बात की जाए तो 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी दिवस हमारी जो है राजभाषा है, तो इसको याद, राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा है, याद रखिएगा। कई बार कंफ्यूज करते हैं इस तरह के क्वेश्चंस को लेकर, और आप कंफ्यूज होकर क्वेश्चन गलत कराते हो, फिर बाद में कहते हो कि अरे मेरे नंबर क्यों कट गए। भाई नंबर ऐसा नहीं है कि आपने कुछ गलतियां की होती हैं उसकी वजह से भी कटते हैं, हर बार जो है एग्जामिनर की गलती नहीं होती है, ठीक है ना। 12 जनवरी को जो है राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। फिर से जनवरी के कुछ इंपॉर्टेंट जो दिवस हैं वो याद करा देता हूँ। 21 जनवरी को विश्व शांति दिवस मनाया जाता है, 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है, और अगला इंपॉर्टेंट है जो है वो 9 जनवरी है। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया भाई, बहुत बार। अगर आप भी ना पढ़ पाओ ना तो आपको चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती रहती हैं, आपके एग्ज़ाम के पर्पज़ से ही आती हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो को यहीं रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और इसको याद रख लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। तब तक के लिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।